Asian Games में तेरहवें दिन भारतीय hockey team ने कमाल कर दिया। फाइनल मैच में Japan को पाँच एक से रौंदते हुए Asian Games में अपना चौथा मेडल जीता है। इसके साथ ही भारतीय टीम ने पेरिस ओलंपिक के लिए कोटा हासिल कर लिया है। भारत की तरफ से मनप्रीत सिंह, हरन हरमनप्रीत सिंह, अमित रोहिदास और अभिषेक ने गोल दागे हैं। Japan पूरे मैच के दौरान एक ही गोल कर सका। पहले हाफ में भारतीय टीम ने दमदार खेल दिखाया। भारतीय खिलाड़ियों ने आक्रमण करके जारी रखे करने जारी रखे। हालाँकि Japan के डिफेंडरों ने भारत को गोल करने से रोका, लेकिन भारत ने पेनल्टी कॉर्नर का बेहतरीन तरीके से उपयोग किया। मनप्रीत सिंह ने रिवर्स फ्लिप करके गेंद को गोल पोस्ट में भेजा और भारत को एक शून्य की बढ़त दिलाई।
भारत की हॉकी ने आज एशियाई हॉकी के अंदर अपना दबदबा बनाते हुए भारत को एशियाई खेलों का जो हॉकी के अंदर है उसके अंदर चौथा मेडल दिलवाया सोने का। और हमारी टीम शुरू से ही जब यहाँ से गई थी भारत से, तभी से मुझे लगा था कि ये टीम एशिया के अंदर तो उसको तो ये मेडल जीतना ही चाहिए। जिसका जिक्र मैंने एक हमारे खिलाड़ी या मेरे ट्रेनी रहे हैं विवेक सागर और नीलाकांत शर्मा, जो जब भी बाहर जाते हैं खेलने के लिए तो उनका बड़प्पन कहूँ या कि खिलाड़ी की भावना कि वो मुझे ज़रूर फ़ोन करके मेरा आशीर्वाद लेते हैं। और उन्होंने मुझसे कहा कि सर मैं जा रहा हूँ खेलने के लिए, तो मैंने उनसे एक बात कही कि हमारी भारत की हॉकी अब उतनी ऊंचाई पर पहुँच चुकी है कि एशिया के अंदर हमें अपना वर्चस्व बनाना है, हमें अपने आप को टॉप पे रखना है और तुम्हें इसमें अपना बेहतरीन खेल दिखाना है तुम लोगों को, जिससे कि भारत की टीम जीते। और उन्होंने इस बात को पूरा किया।